नमस्कार चात्रो आज हम व्याकरण में कुछ और सब्दों की सिद्धी जानेंगे मैं डोक्टर रवी सहाई का चारिये रिशिकुल संस्कृत महाविद्याले गुरुगराम से सबसे पूरु हम देखेंगे करक अंधु हुँ शब्द किस परकार निर्मित होता है तो करक जम्या अंधु सकंद्धवादीशू पर रूपम वाच्यम इती सूत्रेण वार्तिकेण पर रूपम भवती तेन करकस्य अकारश्य देखें जो इस करकस्य के अकार है इसका पर रूप हो जाएगा तो अंधो चे ये सुत्र क्या करेगा अकारस्य पूर परियोस्थाने पर रूपम एक आदे से हैं तो ये जो करक में जो ए है और इस अंधु में जो ए है इसको मिलाकर ए कह कर देगा देखे नियम तो ये है के ए और ए मिलकर आ होगा लेकिन अंधो चे सुत्र ने जो अकार है करक में और अंधु में इन दोनों को अकार ही कर दिया तो करकंधु इती सिद्धम अगला देखेंगे गवाग्रम गवाग्रम किस परकार बनता है गो जमा अग्रम अवंग स्पोटायनस्य इती सूत्रेण पदांतस्य इंगंतस्य गो अवंग वास्यात तो गो अवंग जमा अग्रम ये हमें प्राप्त होगा देखिए अवंग स्फोर्ट टायनस्य ये अवंग आदेश कर देता है अगला है अची परत है इती सूत्रेन गो ओकारस्य स्थाने अवंग संपन्नह तो ये अवंग और इस ओ को आउ कर देगा तो गव अंगम हमें प्राप्त होगा अकैस्वर्णे दीरगे इत्येन चे दीरगा तो जो ए में ए है वे में और अग्रम में जो ए है इसे दीरग हो जाएगा अकैस्वर्णे दीरगे से तो आ प्राप्त होगा तो गवाग्रम इती सिद्धम आगे देखेंगए विष्णु दे किस परकार निस्पन हुआ है विष्णु जमा उदे तोँ अकैस्वर्णे दीरगे इती सूत्रेन अकुत्रस्य सवर्णे अची परतय पूर्परयो स्थाने दीरगादेसो भonse देखिये जो विश्णु में हो है और उदे में हो है, इन दोनों को दीरग उकार हो जाएगा अकैस वर्णे दीरगे से, जब इसको वन सयोजन करेंगे तो हमें विश्णू दे इती सिद्धम प्राप्त होगा आगे देखेंगे हरीश शेते किस परकार बनाए हरीश जमा सेते तो स्टो स्चू ना स्चू इती सूत्रेण सकारस्य तवरगस्यो स्थाने शकार चे वरगव भ्याम योगे शकार चे वरगव भवते इती हरीश सकार स्थाने शकार है देखिए हरीष का जो ये से है इसे शे हो जाएगा तो हरीष जमा सेते प्राप्त हुआ जब इसका वन सयोजन करेंगे तो हरीष सेती इती सिद्धम आगे धन्यवाद अगर आप हमारे चैनल दुआरा बनाई गए व्याख्यान सरंखलाओ को पसंद कर रहे हैं तो हमारे वीडियोज को लाइक करें और कोई समस्या हो तो कमेंट करके अवस्य पूछे और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद